इस समय हम हैं उलिहातू गांव में, जो खूंटी जिले का जो मुख्यालय है वहां से तकरीबन 60 किलोमीटर दूर है। ये गांव बिरसा मुंडा का गांव है, यहीं उनका जन्म हुआ था और हम हैं बिरसा मुंडा के जो वंशज यहाँ रहते हैं उनके घर के सामने। दो साल पहले सितंबर 2017 में यहाँ पर बीजेपी के अध्यक्ष अमित शाह आए थे, बहुत से वायदे किए थे और क्या हुआ उनका हम आपको दिखाते हैं, बात करते हैं। पहले तो ये देखिए, यहाँ पर इस ये जो छोटा सा घर है, यहाँ पे आपको टाइल्स लगी मिलेंगी। अमित शाह आए थे तो यहाँ रातों रात इस कमरे में टाइल लगा दी गई और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये महुआ और ये इमली ये रखी हुई है। यहाँ पर बिरसा मुंडा धरती का देवता, ये जो पोस्टर यहाँ पर है, बिरसा मुंडा को भगवान मानते हैं। यहाँ पर हमारे साथ इस समय सुखराम मुंडा जी हैं। सुखराम मुंडा जो बिरसा मुंडा के छोटे भाई, उनके पोते हैं। आप ये बताइए, यहाँ पर जब अमित शाह जी आए थे तो आप लोगों से कुछ वायदा किया गया था?
अमित शाह जो है यहाँ उलिहातू में बिरसा मुंडा का जन्म स्थली पर आए तो बिरसा मुंडा के परिवार के लोगों से सरकारी नौकरी के लिए मांग रखे थे तो आश्वासन दिए कि हम नौकरी उन लोगों को देंगे, लेकिन अभी तक नौकरी किसी को नहीं मिली है।
नौकरी नहीं मिली। आ, कुछ ज़मीन की भी बात शायद आप लोगों की ओर से हुई थी, उसका क्या हुआ?
ज़मीन का भी कुछ बात हुई थी कि घर बनाने के लिए गांव में, गांव का अंदर नहीं है, इसलिए सरकारी ज़मीन खूंटी पर व्यवस्था करने के लिए हम लोग बोले थे, लेकिन वो भी कुछ नहीं हो रहा है।
तो जब अमित शाह यहाँ आए तो दरअसल वायदा ये था या दावा ये था कि शहीदों के गांव को बीजेपी सरकार विकसित करेगी। यहाँ पर आए, बैठे, वायदे किए, लेकिन जैसा आप जानते हैं अमित शाह का कहना है कि बहुत से वादे जुमले होते हैं। तो बिरसा मुंडा के वंशजों से भी जो उन्होंने बात की वो जुमला साबित हुई। कैमरामैन अश्विनी कुमार के साथ पंकज श्रीवास्तव, उलिहातू, खूंटी, स्वराज एक्सप्रेस।